जावा सीखने के लिए हमारे चैनल Learn Coding को SUBSCRIBE करें।
हाय गाइस, आज के इस वीडियो में मैं आपको abstractclass का प्रोग्राम बना के दिखाऊंगा और साथ ही साथ आपको सारा कॉन्सेप्ट यहाँ पे प्रोग्राम के ज़रिए बताऊंगा कि क्यों हम abstractclass बनाते हैं जब हम नॉर्मल क्लास से सारे काम को कर लेते हैं। क्या ऐसा रिक्वायरमेंट होता है कि हमें ये बनाना पड़ता है, ठीक है। तो चलो हम डिस्कस करते हैं किस रिक्वायरमेंट के केस में हमें बनाना पड़ता है। मान लो हमारे पास एक क्लास हमने बनाया डॉग नेम से, ठीक है, और आगे चल के मैंने एक और क्लास बनाया, उस क्लास का नेम मैंने दे दिया लायन। तो अभी मैं डॉग क्लास में इम्प्लीमेंटेशन करने से पहले, लायन क्लास में इम्प्लीमेंटेशन करने से पहले ये देख रहा हूँ कि इन दोनों में कुछ ऐसी चीज़ें हैं जो कॉमन हैं, जैसे ईट, खाना खाना, ये भी खाना खाएगा, ये भी खाएगा, भले अलग-अलग तरीका हो खाने का। साउंड, ये भी साउंड करता है, ये भी साउंड करता है। तो जो भी चीज़ें इन दोनों में कॉमन है, तो अब ऐसा नहीं कि हम उस चीज़ को यहाँ भी डिफाइन करेंगे और यहाँ भी रीडिफाइन करेंगे, ऐसा नहीं। अगर हम ऐसा करते हैं तो दोनों के लिए हमें अलग-अलग मेथड यहाँ पे बनाने पड़ेंगे और हम इनके बिहेवियर को शो करेंगे। तो कॉमन एक्शन हो, अगर सेम काम हो लेकिन करने का तरीका अलग हो, यानी इम्प्लीमेंटेशन डिफरेंट हो, तो उस केस में हम क्या करते हैं, एक क्लास यूज करते हैं जिसे हम कहते हैं abstractclass. तो abstractclass बनाने के लिए हमें क्लास डिक्लेरेशन से जस्ट पहले abstractkeyword यूज करना होगा, उसके बाद क्लास, और मान लो यहाँ पे मैंने एक एनिमल नाम का abstractclass बना दिया। तो इसका काम क्या होता है कि जैसा कि मैंने बोला इसमें भी कुछ कॉमन प्रॉपर्टीज है और इसमें भी कुछ कॉमन प्रॉपर्टीज है। तो मान लो साउंड का ही दोनों का कॉमन प्रॉपर्टीज को हम लेते हैं, तो यहाँ पे उन कॉमन प्रॉपर्टीज को रिप्रेजेंट करने के लिए हम एक मेथड बनाएंगे। वो मेथड क्या होगा, वो मेथड होगा हमारा abstractmethod. तो यहाँ पे मैंने सेम मान लो यहाँ पे साउंड नाम का मेथड बना दिया, ठीक है। तो ये बन गया abstractmethod. Abstractmethod में क्या होता है, रिटर्न टाइप से जस्ट पहले abstractkeyword लगा होता है इसके डिक्लेरेशन के टाइम पे ही, और ये सेमी कॉलन से एंड होता है, इसकी कोई भी बॉडी यहाँ पे हम इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते। तो अभी आपके माइंड में क्वेश्चन आता होगा कि अगर हम एनिमल क्लास में ही साउंड मेथड को इम्प्लीमेंट करेंगे तो नहीं होगा क्या? मैं आपसे पूछता हूँ, बिल्कुल होगा, आप करना चाहो तो करो, ठीक है, आपको समझाने के लिए ऐसा कर रहा हूँ मैं। तो यहाँ पे एनिमल की बात हो रही है, आपको पता ही नहीं चल रहा कि किस पर्टिकुलर एनिमल की बात हो रही है। अगर आपको पता रहेगा किस एनिमल की बात हो रही है तभी तो आप उसके बिहेवियर को यहाँ पे रिप्रेजेंट करोगे। लेकिन यहाँ पे एनिमल क्लास में सभी एनिमल्स आ जाते हैं, यहाँ पे डॉग, काउ, लायन, कैट, जितने भी ये सब आ जाते हैं। तो सारे एनिमल्स के बारे में हम नहीं कह सकते क्योंकि सभी का बिहेवियर अलग है। लेकिन यहाँ पे देखो पर्टिकुलर डॉग की बात हो रही है तो डॉग के बिहेवियर को हम रिप्रेजेंट कर सकते हैं इस क्लास में। तो उसी कॉमन बिहेवियर को रिप्रेजेंट करने के लिए हम इस साउंड मेथड का यूज करेंगे।
तो हम क्या करेंगे, एक्सटेंड कर देंगे अपने सुपर क्लास एनिमल को डॉग के साथ। तो इसका जो भी abstractmethod है ना, अभी हम यहाँ पे ओवरराइड करके यूज कर सकते हैं। तो यहाँ पे हमें क्या लिखना होगा, हमें बस लिखना होगा पब्लिक वॉइड साउंड। यहाँ पे कोई भी abstractkeyword नहीं लिखना है क्योंकि हम यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन कर रहे हैं, साउंड मेथड को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। तो यहाँ पे मान लो मुझे डॉग के साउंड का बिहेवियर बताना है, तो मैं जानता हूँ डॉग भौंकता है, ठीक है, कुत्ता भौंकता है। तो यहाँ पे हम लिख सकते हैं, एकदम लिख सकते हैं डॉग is barking, ठीक है। ये हो गया डॉग का बिहेवियर। अभी लायन क्लास में लायन भी साउंड करता है, ठीक है, उसका साउंड करने का तरीका अलग हो सकता है लेकिन वो भी साउंड करता है। तो यहाँ पे भी एक्सटेंड कर देंगे अपने सेम abstractclass को, और यहाँ पे इसके बिहेवियर को रिप्रेजेंट करने के लिए हम सेम abstractmethod यहाँ भी यूज कर लेंगे। पब्लिक वॉइड मेथड का नेम है हमारे साउंड। बस यहाँ पे इम्प्लीमेंटेशन डिफरेंट होगा क्योंकि हम लायन के साउंड की यहाँ पे बात कर रहे हैं। तो हम क्या लिखेंगे यहाँ पे, लायन is roar, ठीक है, यहाँ पे एल एन लगा देते हैं। यही एक सिचुएशन होता है किसी भी क्लास को एब्स्ट्रैक्ट बनाने का। उम्मीद करते हैं आपको क्लियर हो गया होगा। एनिमल क्लास में हम इस मेथड को इम्प्लीमेंट नहीं कर सकते क्योंकि यहाँ पे हमें पता ही नहीं है किस एनिमल की बात हो रही है और सारे एनिमल का साउंड अलग होता है। लेकिन यहाँ पे डॉग की बात हो रही है तो हम क्या कर रहे हैं, साउंड मेथड को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। यहाँ पे लायन की बात हो रही है, हम साउंड मेथड को इम्प्लीमेंट कर रहे हैं। दोनों में साउंड का जो प्रॉपर्टी था कॉमन था, इसी कॉमन प्रॉपर्टी को रिप्रेजेंट करने के लिए एक abstractmethod बना दिए। और आपको भी पता है abstractmethod जिस भी क्लास में रहेगा वो क्लास एब्स्ट्रैक्ट होना कंपलसरी है, ठीक है। फिलहाल हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करने के लिए चलते हैं। तो एक क्लास बना लेते हैं हम ऑब्जेक्ट क्रिएशन के लिए, टेस्ट। अभी आपके माइंड में क्वेश्चन आता होगा कि हम तो abstractclass का ऑब्जेक्ट क्रिएट ही नहीं कर सकते, तो हम ऑब्जेक्ट क्रिएट करके करेंगे भी क्या, क्योंकि यहाँ पे हमने ना कोई इम्प्लीमेंटेशन करा है और हम डॉग के ऑब्जेक्ट से ही इसके, इसे एक्सटेंड किए हुए हैं, तो इसके इस मेथड को हम इम्प्लीमेंट किए हैं, तो हम तो एक्सेस कर ही रहे हैं यहाँ पे। तो हम क्या करेंगे, डॉग का ऑब्जेक्ट बनाएँगे, ठीक है। हमने डॉग क्लास का ऑब्जेक्ट बना लिया और इसी तरह से हम क्या कर रहे हैं, अपने लायन क्लास का भी ऑब्जेक्ट बना ले रहे हैं।
हमने दोनों क्लास का ऑब्जेक्ट बना लिया, इससे डी कर देता हूँ, ठीक है? डॉग का डी, लायन का एल। अभी क्या करेंगे, डॉग का मेथड साउंड कॉल करेंगे। देखो सेम मेथड दोनों यूज कर रहा है, यही तो फायदा होता है abstractclass का। और यहाँ पे भी हमने साउंड मेथड को कॉल कर लिया। इतना का रिजल्ट हम आपको दिखाते हैं, उसके बाद आगे भी हम इम्प्लीमेंटेशन आपको समझाएंगे। हमने एंटर मारा, देखो कंपाइल हो गया। रन करने के लिए जावा और क्लास का नेम। तो डॉग इज बार्किंग, डॉग का भी बिहेवियर यहाँ पे हमें दिख रहा है, और लायन is roar, शेर दहाड़ता है, रॉर मतलब दहाड़ना, ठीक है। तो इसका भी बिहेवियर हमें यहाँ पे दिख रहा है। अभी बात आती है कि abstractclass में ना हम कुछ नॉर्मल मेथड्स भी बना सकते हैं। जैसे मान लो मैं यहाँ पे आपको दिखाने के लिए एक कंस्ट्रक्टर बना रहा हूँ और इस कंस्ट्रक्टर के अंदर मैं एकदम लिख सकता हूँ, इसके अंदर मैं लिख दे रहा हूँ ऑल एनिमल्स, क्योंकि यहाँ पे सारे एनिमल्स की बात हो रही है, ठीक है, इस तरह से। अभी आपके माइंड में सवाल आता होगा कि इसका तो ऑब्जेक्ट बनेगा नहीं, तो फिर ये कंस्ट्रक्टर कॉल कैसे होगा, ठीक है। तो एकदम कॉल होगा, आपको बिल्कुल भी चिंता नहीं करना है। आपको क्या करना है, अपने इस सब क्लास में भी ना एक कंस्ट्रक्टर बना लेना है, जिस भी सब क्लास से आप यूज करना चाहते हैं। तो यहाँ पे अगर आप इस तरह से सुपर कीवर्ड लिख देंगे तो ये क्या करेगा, कॉल कर देगा इस कंस्ट्रक्टर को। और मान लो लायन क्लास भी abstractclass के कंस्ट्रक्टर को कॉल करना चाहता है, तो लायन भी क्या करेगा, अपना कंस्ट्रक्टर बना लेगा और यहाँ पे क्या करेगा, वो सुपर कीवर्ड यूज करके abstractclass के कंस्ट्रक्टर को कॉल कर लेगा। रिजल्ट दिखाते हैं हम आपको। कंपाइल हो गया, हमने रन किया तो देखो ऑल एनिमल्स, ऑल एनिमल्स सबसे पहले टू टाइम्स प्रिंट हुआ है, क्योंकि हमारा डॉग क्लास जो कि सब क्लास है वो भी abstractclass यानी सुपर क्लास के कंस्ट्रक्टर को कॉल कर रहा, सारे एनिमल्स की बात हो रही है क्योंकि डॉग भी एक एनिमल ही है, तो यहाँ पे ये मैसेज लग रहा है, ठीक है। आप चाहें ऑल एनिमल्स आए, डॉग आए, फिर ऑल एनिमल्स और लायन आए, तो आप आगे पीछे कॉलिंग का प्रोसेस लगा सकते हैं। तो यहाँ पे मैंने आपको ये भी बता दिया कि abstractclass में आप नॉन abstractmethod और abstractmethod दोनों भी यूज कर सकते हैं, और नॉन abstractmethod जो होगा उसे आप इम्प्लीमेंट भी कर सकते हैं। तो आप उस तरीके से इम्प्लीमेंट करो ना कि एनिमल को प्रॉब्लम ना हो। जैसे यहाँ पे हमने एनिमल क्लास बनाया था तो ऑल एनिमल लिख दिया, ठीक है। ऐसा नहीं कि मैं किसी पर्टिकुलर एनिमल की बात कर रहा था, जबकि यहाँ पे हम पर्टिकुलर एनिमल की बात कर सकते हैं क्योंकि डॉग है। तो उम्मीद करते हैं आपको हमारा प्रोग्राम समझ में आ गया होगा। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक करिए, शेयर करिए, चैनल पे नए हैं चैनल को SUBSCRIBE कर दीजिए।